Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Myself Rajat Singh और आज आप सभी से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात करने वाला हूं। SSC JE 2023 के एग्जामिनेशन के फॉर्म फिलिंग क्लोज हो गई और बहुत सारे बच्चे अभी वरीड हैं कि उनका फॉर्म एक्सेप्ट होगा कि नहीं होगा। देखो मुद्दा क्या है, मुद्दा है content not verified वहां पे शो होना। जब आप SSC JE के पोर्टल पे लॉगिन करते हो, लॉगिन करने के बाद आपको इस तरीके से junior engineer civil mechanical electrical examination का जो सेगमेंट दिखाई देता है, उसमें नीचे बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, print, payment, payment status, application status, double verification of payment. जिसमें अगर आप एप्लीकेशन स्टेटस का जो ये पोर्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन स्टेटस में आपको कुछ इस तरीके का सेगमेंट खुल के आएगा, जिसमें आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, नेम और नेम के बगल में फ़ी स्टेटस में अगर आपकी फ़ी में छूट मिली होगी, आपकी फ़ी नहीं लगती होगी तो एग्जेम्प्टेड, अगर आपकी फ़ी पे की होगी आपने और नहीं छूट मिली होगी तो not exempted लिखा होगा। यहाँ पे नंबर ऑफ अटेम्प्ट वन और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन स्टेटस में यहाँ पे लिखा होगा application received content not verified, content आपका वेरीफाई अभी नहीं हुआ है। इसी पोर्शन को देख के बहुत सारे बच्चे घबरा जाते हैं, सोचते हैं कि सर कब होगा कंटेंट वेरीफाइड। गाइज आपको बता दूं कि पिछली बार जो एग्जामिनेशन के फॉर्म फिल हुए थे, एग्जामिनेशन की डेट, एडमिट कार्ड आने वाले दिन तक यहाँ पे content not verified लिखा हुआ आ रहा था। उसके लिए आप बिल्कुल भी वरी नहीं करना है, आपके एडमिट कार्ड आएंगे, आपको बस क्या चेक करना है इसमें वो मैं बताता हूँ। पेमेंट स्टेटस में यहाँ पे अब कंप्लीट लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, जिन्होंने पेमेंट सक्सेसफुली कर ली है। अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम लग रही है, पेमेंट स्टेटस यहाँ पे दिक्कत कर रहा है, कहीं आपके कंप्लीट नहीं लिखा हुआ आ रहा है, उन बच्चों के लिए एक ऑप्शन है। जब इस पोर्टल पे गए थे, लॉगिन किया था आपने, तो लास्ट में डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट का ऑप्शन आएगा। डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको आपकी पेमेंट जो आपने की है उसका, उसके बारे में इस तरीके का देखो, उस पर जब क्लिक करोगे तो ये लास्ट में आ रहा है ना एक्शन, एक्शन में डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट का ऑप्शन आएगा। इस पे जब आप क्लिक करते हो डबल वेरिफिकेशन पे, तो आपको जो पेमेंट स्लिप थी उसमें जो आपने पेमेंट किया था, रेफरेंस नंबर, ट्रांजैक्शन नंबर, वो पूरा का पूरा आ जाता है और आपका पेमेंट स्टेटस जो सक्सेसफुल हुआ था, आप, आपने पेमेंट करा था, तो वो भी यहाँ पे शो होने लगेगा। यहाँ से आप डबल वेरीफाई करके आप इंश्योर हो सकते हो कि हाँ आपने SSC को पैसे दे दिए हैं, अब आपके फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइज मैं आप सभी से बोलूँगा कि फिजूल की चीज़ों में समय बर्बाद ना करते हुए अब आपको बिल्कुल अर्जुन की तरह आपको सही समय पे सही वॉर करना है। उसके लिए आपको प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए यूट्यूब चैनल Engineers Adda पे मैं क्वेश्चन डेली बेसिस पे आठ बजे से सिविल इंजीनियर्स को करा रहा हूँ। बाकी बच्चों के लिए भी सारे टीचर लगे हुए हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रहे हैं और आप सभी बच्चों की डिमांड पे ही क्वेश्चन प्रैक्टिस का संकल्प बैच SSC JE 2023 के लिए, जिसमें proper concept through question, question practice ही होगी केवल, ताबड़तोड़ जब तक आपका एग्जामिनेशन है उसके एक वीक पहले तक ये लगातार इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई जाएगी और अक्टूबर फर्स्ट वीक तक ये चलने वाला है। इसमें आपको सारे के सारे सब्जेक्ट के टेक्निकल, नॉन टेक्निकल सभी ब्रांच के लिए अवेलेबल है। जैसे सिविल का है वैसे ही मैकेनिकल का भी है, इलेक्ट्रिकल का भी है। इस बैच को मिनिमम प्राइस में आप सभी बच्चों को दिया जा रहा है मात्र नौ सौ रुपये में अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन पे। डिस्काउंट कूपन कोड अगर ये यूज़ करते हो एप्लीकेशन से तो उससे भी प्राइस थोड़ी सी कम हो जाती है। तो जाके फटाफट इस बैच को ज्वाइन करके इसमें अपनी क्वेश्चन प्रैक्टिस को बेहतरीन बना सकते हैं। और जिन बच्चों को कंसेप्ट भी पढ़ने हैं, क्वेश्चन भी पढ़ने हैं, क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करनी है, हर एक बैच चाहिए, टेस्ट सीरीज भी चाहिए, उनके लिए सिविल इंजीनियरिंग का महापैक सिविल वालों के लिए, मैकेनिकल वालों के लिए मैकेनिकल महापैक और इलेक्ट्रिकल वालों के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग महापैक अवेलेबल है। कैसे ज्वाइन करना है, अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड करना है आपको, उसमें AE and JE exams का सेगमेंट दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है और उसके नीचे ये सारे बैचेस दिखाई देंगे। डिस्काउंट कूपन कोड पेमेंट के पहले ऑप्शन आता है, उसमें डिस्काउंट कूपन कोड एंटर करना है वाई दो सौ तिरानवे, जिससे कि आपकी प्राइस होगी लोएस्ट प्राइस हो जाएगी, उसके बाद ही पेमेंट करना है। Thank you so much. I hope कि आपको आज की ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी और शेयर करिए दोस्तों के साथ जो परेशान है इस content not verified वाले पोर्शन को लेके। वरी होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप अपनी प्रिपरेशन और बूस्ट करिए, मेहनत करिए, सिलेक्शन आपका ज़रूर होगा अगर आप सच्चे मेहनत कर रहे होगे तो। Thank you so much, till then keep learning, bye bye, take care.